तू हिजाब क्यों नहीं पहनती, तेरा उम्र नहीं हुई, तेरी तू अभी ऐसे क्यों घूमती है जैसे कि लगता है कि वेश्या की तरह। तेरी माँ शेख हसीना इंडिया चले गए, तुझको क्यों नहीं लेके गए, तेरे बाप मोदी तुझे बुलाया नहीं। कैंची जो था मेरे घर पे, मेरे कमरे में टेबल के ऊपर रखा हुआ, वो दवाई काटने के लिए मैं यूज करती हूँ, वहां पे रहते हैं। तो वो कैंची उठा के मेरा बाल काटा। तभी उन्होंने आके बोला कि हाँ हिजाब करना तो तेरे लिए जरूरी है, तो अभी चलो ऐसा हालत करते हैं कि अब हिजाब पहनना तेरे लिए जरूरी पड़ जाएगा। तो मैं उसी टाइम बहुत ठंडे दिमाग से सोचा कि भाई मैं इनके हाथ में हूँ, अभी अभी इनके साथ लड़ाई करने का कोई फायदा नहीं। तो जो भी बोला मैंने उसी का उनके साथ बहुत अच्छी तरह से पेश आया। मैं बैठ के टीवी देख रही थी मेरे बेडरूम पे। आ, वैसे अचानक वहाँ पे दो बंदे आए, दो लड़का, उम्र अठारह से पच्चीस के अंदर होगा, जीन्स और टी शर्ट पहन के आके बोला कि मैडम आपके साथ बात कर सकते हैं? तो मैंने बोला कि हाँ बिल्कुल बताइए, क्योंकि मैं घबरा गई। मेरी बेटी जो है वो मेरे साथ रहती है, उनकी उम्र सोलह है। मेरे घर पे जो मेड लड़की रहती है उनकी उम्र पच्चीस है। मुझे पता भी नहीं कि क्या हुआ, ये लोग अंदर कैसे आए और मेरे बेडरूम तक कैसे आए। सो, मैंने बोला हाँ बाबा बोलिए। बाबा is like telling your daughter son कि बेटा क्या है, क्या बोलो। Then they just change the tone and tone change करके वो बोलने लगा, आ, तू तू हिजाब क्यों नहीं पहनती, तेरा उम्र नहीं हुई, तेरी तू अभी ऐसे क्यों घूमती है जैसे कि लगता है कि वेश्या की तरह, और तेरी माँ शेख हसीना इंडिया चले गए, तुझको क्यों नहीं लेके गए, तेरे बाप मोदी तुझे बुलाया नहीं। तो मैं उसी टाइम बहुत ठंडे दिमाग से सोचा कि भाई मैं इनके हाथ में हूँ, अभी अभी इनके साथ लड़ाई करने का कोई फायदा नहीं। तो जो भी बोला मैंने उसी का उनके साथ बहुत अच्छी तरह से पेश आया। मैंने बोला कि बाबा शेख हसीना जाने से पहले मुझे फ़ोन भी नहीं दिया मेरी माँ ने, और मेरी बाबा मोदी मुझे बुलाया भी नहीं, तो मैं कैसे जा सकती हूँ? मैं तो यहाँ पे हूँ, यहाँ से यहाँ पे रखोगे, यहाँ पे रहूँगी। तो तभी उन्होंने आके बोला कि हाँ, हिजाब करना तो तेरे लिए ज़रूरी है, तो अभी चलो ऐसा हालत करते हैं कि अब हिजाब करना तेरे लिए ज़रूरी पड़ जाएगा। तो अब मेरा बाल यहाँ से यहाँ से पीछे से इधर से उधर से वो कैंची जो था मेरे घर पे मेरे कमरे में टेबल के ऊपर रखा हुआ, वो दवाई काटने के लिए मैं यूज़ करती हूँ, वहाँ पे रहते हैं। तो वो कैंची उठा के मेरा बाल काटा। तो मैंने बोला बहुत अच्छा किया है, क्योंकि अभी मैं हिजाब पहनूंगी, ये तो अभी तो कंपलसरी हो गया। फिर उसने बोला तो तू देश छोड़ के नहीं जाएगी, यहीं पे रहेगी इस देश में, अभी तो इस देश हमारी आ, इसमें है। तो मैंने बोला कि नहीं, कहाँ जाऊंगी, मैं bangladesh में रहूंगी। तो बोले कि वहाँ से पेंसिल उठा के, जो मैं बेटी को पढ़ाती हूँ तो अंडरलाइन कर देती हूँ, तो वो पेंसिल उठा के उसी से मेरे पैर में दबाना शुरू किया और बोला कि हाँ अभी थोड़ा पैर को रेस्ट दे, तू तो बाहर नहीं जाएगी तो यहाँ पे रह के अभी रेस्ट दे, इधर उधर मत घूम। मैंने बोला बहुत अच्छे। लेकिन उन्होंने फिर आधे घंटे के करीब थे उन्होंने मेरे साथ बातें की about war crimes tribunal, कि इस ट्राइब्यूनल में जो भी हुआ वो बिल्कुल सब गलत था, ये सब फेक केसेस है, फेक विटनेसेस है, सब कुछ मैंने सब एग्री करके बोला हाँ, मेरे पास और कोई चारा नहीं था। तो उन्होंने बोला कि आप इसके लिए शर्मिंदा हो जो किया है प्रोसिक्यूटर बन के। मैंने बोला हाँ। तो फिर लाइव में जाके, फेसबुक लाइव में जाके बोलो, हम तुमको एक पेपर देंगे, वो पढ़ के सुनाओ सबको और बोलो कि हम पूरे नेशन के सामने मैं माफ़ी चाहती हूँ। तो मैंने बोला अच्छा मैं बोलूँगी, लेकिन एक प्रॉब्लम है बेटा, बेटा प्रॉब्लम है ये कि मैं Tureen Afroz कभी पेपर देख के पढ़ती नहीं हूँ, तो अभी ऐसा करके लाइव में जाऊंगी तो सबको पता चलेगा कि मैं किसी प्रेशर में ये बोल रही हूँ। ये तुम सोचो, मैं तुमको कोऑपरेट करना चाहती हूँ, लेकिन ये सोचो ये ठीक रहेगा कि नहीं। ये फिफ्थ उनके साथ बात हुई। फिर सिक्स को उन्होंने बताया कि अच्छा ठीक है, हम आपको बता रहे हैं कि कैसे करना है। They took away my phone also. I don't know why, I thought they took it away. लेकिन लेकिन आप आ, फिर एक घंटे के बाद फ़ोन वापस दे दिया। और फिर नेक्स्ट डे सुबह दस साढ़े दस बजे उन्होंने, वो मेरे पहाड़ पे थे बाहर गेट के सामने और उधर से बेडरूम की तरफ भी वो नाकाबंदी चालू रखी। फिर आ, उन्होंने नेक्स्ट डे आके बोला कि लाइव में जाने का ज़रूरत नहीं है, we have decided कि आप आ, हम लोग वीडियो करेंगे आपको। तो मैंने बोला ये तो बहुत अच्छी बात है वीडियो करना बेटा, क्योंकि किसी चीज़ अगर छूट जाए, कि किसी अगर पसंद नहीं आए कोई चीज़, तो फिर आप उनको पस वो उनको चेंज कर सकते हो, मैं फिर से कर सकती हूँ, बहुत अच्छी बात है। तो कब करोगे वीडियो? तब उन्होंने बताया कि अभी। तो मैंने बोला अभी तुम करोगे तो फिर मेरे बाल क्यों काटा? फिर बाल काटने से क्या फायदा हुई ना, सबको तो फिर पता चल ही जाएगा, क्योंकि तुम अगर वीडियो के बाद ही बाल काट लेते तो कितना अच्छा होता। फिर उन्होंने बताया कि तू हिजाब पहन, हिजाब पहन के कर। तो मैंने बोला ये भी कोई भी विश्वास नहीं करेंगे कि ये Tureen Afroz बोल रही है, क्योंकि एक दिन पहले मेरा बर्थडे था, मतलब चार तारीख को मैं अपने खोले बालों में पिक्चर लिया, वेस्टर्न ड्रेस पहन के पिक्चर लिया, ये सारी पिक्चर फेसबुक पे है। अभी चौबीस घंटा भी नहीं हुई शेख हसीना गई कि मैं हिजाब लेके बोल रही हूँ, मैंने भूल क्या है, people will not believe it. तो बोला ठीक है।
कौन लोग कौन लोग थे वो?
आ, ये बहुत मुश्किल है बताना कि ये लोग कोई पॉलिटिकल पार्टी से है आ, कि नहीं, क्योंकि उम्र पे जो देखता है नॉर्मल जीन्स टी शर्ट पहना हुआ लोग, और जो बाहर जो थे उनको चेहरा में नहीं देखा, लेकिन मेरी मैनेजर ने देखा, लेकिन उन्होंने बताया कि आपा की मैडम ये वैसे ही लोग हैं, मतलब डिफिकल्ट टू से कि कहाँ की है। फिर उन्होंने सात तारीख को सुबह आके बोला कि वीडियो करेंगे। इसके बीच उन्होंने मुझे बोला कि ये ये बोलना है, स्क्रिप्ट ऐसा ऐसा है। मैंने बोला ठीक है मैं बात कर लूँगी, लेकिन मैं इसके अंदर कांटेक्ट किसी के साथ नहीं कर पा रही थी। तो मैंने आ, एक बार दिमाग पे आया कि फ़ोन ले रहे और ले रहे, अभी फ़ोन भी आ रहे, मैं अटेंड कर रही हूँ, अगर मैं किसी को भी बताऊँ कि मैं इसी हालत में, कोई ना कोई अगर इसको पब्लिक कर देंगे तो वो लोग आके तो मार ही देंगे मुझे, बेटी को, मुझे। तो मैं क्या किया, मैं हिंदी में मेरे फ्रेंड्स को, इंडियन क्लासमेट्स को, वो जहाँ बहुत अच्छे अच्छे पोजीशन में है पूरी दुनिया में, इंडिया में भी और दुनिया बाकी देशों में।
कैसे कैसे आपके दोस्त इंडियन कैसे हैं?
मैंने लेडी श्रीराम कॉलेज से इकोनॉमिक्स ऑनर्स की है और मैं Delhi school of economics से मास्टर्स की हुई हूँ। सो पाँच साल मैंने Indian government scholarship I C C R लेके पढ़ाई की इंडिया में। मेरे फ्रेंड्स बहुत अच्छे जगह पे है। मेरे क्लासमेट पाँच साल की गीता गोपीनाथ भी है, वो अभी I am F का एडवाइज़र है। सो, मेरे जो ग्रुप है वहाँ पे मैंने जस्ट वैसे लिखा, this is the problem, please Hindi में बातें करें मेरे साथ, और फिर आ, मेरे साथ ऐसे जो भी आ, हो रहा है उनको बताया और फिर मैंने डिलीट कर दिया। तो somehow they were trying to reach to Mister Walker and छह तारीख रात को उन्होंने कांटेक्ट किया है। तो Mister Walker has said, as I was told, he needs twenty four hours, उससे पहले कुछ नहीं।
Who is Walker?
Who is the chief, army chief? So uh, they say, he said like twenty-four hours we cannot do anything. So वो मुझे बताया गया कि तुरीन तुम बस उनके साथ जो भी बोले रूड मत हो, जस्ट बातें करते रहो ऐसे। तो सात तारीख को जब ट्वेंटी फोर आवर्स की जैसे कि करीब सात तारीख रात तक, सात तारीख सुबह वो, वो लोग दो बच्चे आए, फिर बोले कि आ, तू अभी वीडियो आ रहे करने के लिए डेढ़ बजे। Uh, तो I said what time actually, keep me one hour time, मुझे साड़ी पहनना है, फिर साड़ी ठीक तरह से कवर करके। तो बोले कि हाँ will give you one hour. उससे उसके बाद उन्होंने somebody contacted my manager also and they said they are coming, but on that day seventh को रात साढ़े दस तक हमने वेट किया लेकिन आए नहीं। बट there was वहाँ पे बाहर वो बंदे खड़े थे, बाहर जाने का कोई जगह नहीं था। हमने सोचा भी लेकिन वो रिस्क नहीं लेना चाहती थी। मेरे साथ मेरी बच्ची थी और इस बिल्डिंग में दो हिंदू परिवार रहते हैं, एक तो इंडियन फैमिली है। तो सबको लेकर मैंने सोचा कि भाई अपने घर में रहो, देखते हैं क्या है। सात तारीख को जहाँ पे यहाँ जहाँ जब यहाँ पे अनाउंसमेंट होने लगा कि Uttara sector three has been attacked by the robbers, जो ऐसे रॉबरी हो रहे, तब मैंने बाहर जाते हुए, जब बाहर आते हुए देखा लोगों को, तब मैंने मेरे बालकनी में जाके बोलने लगा कि भाई तुम लोग हो, मैं यहाँ पे हूँ, नहीं बता सकते कि कौन है जो बाहर है वो भी कौन है। सो, मैं ऐसे बोला कि कम से कम रास्ते में तो कोई बंदा घूम रहे है कि जो हमारी सुरक्षा के लिए घूम रही है। सो, उसके बाद उन्होंने वापस नहीं आए उस ग्रुप, जिस ग्रुप मुझे यहाँ पे टॉर्चर किया।